Hello guys, welcome to my channel. I am Shashank Tiwari and this is my another video. So guys, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा youtube के एक नए फीचर के बारे में। दोस्तों यहाँ पे अब youtube ने एक और भी अपडेट कर दिया है हमारे वीडियो एलिमेंट वाले फीचर पे। तो दोस्तों ये क्या है वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा आगे इस वीडियो में। तो वीडियो बहुत ही कमाल का होने वाला है आप सभी लोगों के लिए, तो वीडियो को स्किप मत करना and without wasting any time video को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel and also hit the bell icon. So let get started. तो दोस्तों हाल ही में ही मैंने अपने चैनल पे एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि अब यहाँ पे वीडियो एलिमेंट पे एक और फीचर ऐड हो रहा है जिसका नाम है ऐड प्रोडक्ट। बट दोस्तों इस फीचर के लिए आपको सामने से अप्लाई करना पड़ेगा तभी आपको ऐड प्रोडक्ट वाला फीचर मिलेगा। बट दोस्तों यहाँ पे अब जो मैं नया अपडेट बताने वाला हूँ उसमें फिर से एक वीडियो एलिमेंट ऐड हुआ है जहाँ पे इसका नाम है add subtitles. यस दोस्तों, हमारे वीडियो एलिमेंट पे एक और चीज़ ऐड हो गई है subtitles की। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग अपने चैनल पे जो भी हमारा वीडियो है उस पर अब हम लोग subtitles ऐड कर पाएंगे। और दोस्तों पहले add subtitles वाला जो ऑप्शन था वो बहुत ही लेंदी वर्क होता था, वहाँ पे हम लोग बहुत ही मुश्किल से subtitles को ऐड कर पाते थे। बट यहाँ पे अब ये जो अपडेट हुआ है इसके बाद दोस्तों subtitles ऐड करना बहुत ही इजी हो गया है। और इसके भी हम लोग को दो ऑप्शन मिलते हैं, एक ऑटो एंड मैनुअल। तो वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा आगे इस वीडियो में। तो वीडियो बहुत ही कमाल का होने वाला है आप सभी लोगों के लिए, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको फुल ट्यूटोरियल बताऊंगा कि कैसे आप subtitles ऐड कर पाओगे। तो दोस्तों चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन की तरफ।
तो दोस्तों हम लोग आ गए अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे। तो अब मैं आपको बताऊंगा इस कमाल के फीचर के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये वीडियो एलिमेंट में सबसे टॉप पे ऐड सबटाइटल वाला ऑप्शन हमारे पास आ गया है, जहाँ पे आगे न्यू भी लिखा है। तो दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर आप अपने वीडियो की कोई एक वीडियो लैंग्वेज सेलेक्ट करोगे तभी ये फीचर काम का है। तो यहाँ पे जब आप वीडियो लैंग्वेज सेलेक्ट कर लोगे तो ये आप न्यू वाला जो ऑप्शन है ऐड सबटाइटल का, उसके हेल्प से आप अपने व्यूज़ और भी बढ़ा सकते हो और बहुत सारी audience आप रीच कर सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों इसको यूज़ कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये ऐड वाले बटन पे आपको सिंपली क्लिक करना है तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जहाँ पे आपको टॉप पे लिखा हुआ मिलेगा select how you want to add captions. तो यहाँ पे आप दो तरीके से कैप्शन लगा सकते हो। इसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पे एक ब्लॉक मिला जहाँ पे लिखा है पॉज वाइल टाइपिंग, मतलब अगर आप इस पर टिक कर दोगे तो टाइपिंग जब आप करोगे तो आपका वीडियो पॉज हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों जो पहला ऑप्शन है अपलोड फाइल का, उस पर आपको एक ऑप्शन मिलता है जो है टाइमिंग का। तो दोस्तों यहाँ पे जो अपलोड फाइल वाला ऑप्शन है उसके हेल्प से आप अपने कैप्शन को लगा सकते हो। जहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि जब आप कोई भी ऑटोमेटिक चाहते हो सबटाइटल लगाना तो आपको पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना पड़ेगा और यहाँ पे टाइमलाइन पे वो चीज़ दिखेगी। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो वीडियो की लैंग्वेज हिंदी सेलेक्ट है और आप वीडियो लैंग्वेज एडिट भी कर सकते हो। तो यहाँ पे जो सबसे पहला वाला ऑप्शन है उस पर मैं आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ कि जब आप वहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने टाइमिंग का एक ऑप्शन आएगा, जैसे ही आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है विथ टाइमिंग, तो यहाँ पे आप टाइमिंग के साथ फाइल अपलोड कर सकते हो। तो यहाँ फ़िलहाल अभी मेरे पास कोई फाइल नहीं है तो ये ऑप्शन मैं कैंसिल कर देता हूँ। और लास्ट ऑप्शन है टाइप मैनुअली, मतलब कि आप मैनुअली भी यहाँ पे कैप्शन लगा सकते हो। तो दोस्तों ये वाला फीचर मुझे ज़्यादा अच्छा लगा क्योंकि इसके हेल्प से आप अपने अकॉर्डिंग अपने वीडियो में कैप्शंस लगा सकते हो। तो ये वाला ऑप्शन मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूँ।
तो यहाँ पे आप लोग
देख सकते हो जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया तो हम लोग के सामने एक साइड में ब्लॉक आ गया जहाँ पे हम लोग कुछ भी टाइप कर सकते हैं और सामने ही हम लोग को टाइम स्टैम्प्स देखने को मिलता है, जहाँ पे हम इस टाइम के अकॉर्डिंग अपने पूरे वीडियो की टाइमलाइन पे कहीं पे भी कैप्शन ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने जो कैप्शन ऐड किया है वो हमारे वीडियो पे हम लोग को शो हो रहा है। तो आप लोग देख सकते हो दोस्तों ये कितने ईजिली हम लोग के वीडियो पे सबटाइटल ऐड हो गया। पहले ये बहुत ही लेंदी वर्क हुआ करता था, बट अब इस अपडेट के बाद हम लोग बहुत ही ईजिली अपने किसी भी वीडियो पे सबटाइटल ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे जब आपके पूरे वीडियो का सबटाइटल कंप्लीट हो जाए तो आपको सिंपली ऊपर डन पे क्लिक कर देना है और आपका ये जो सबटाइटल है वो सेव हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि मैं ऐसे ही अच्छे अच्छे एंड यूजफुल वीडियोस अपने चैनल पे लाते रहता हूँ। Hope you like this video, please like and subscribe my channel. Thanks.